बंधन बैंक इस स्टॉक के उपर दोस्तों बात करना इसलिए जरूरी है लास देन जब मैंने वीडियो मनाया था मैंने कहा था एक बहुती अच्छा सपोर्ट के आसपास खड़ा है यहां से डाउंसाइट अगर बहुत जादा थी तो एक मैक्स 10-15% की थी और मैंने कहा था अ इसक लेना चाहते हैं वो इन सर पर निवेश स्टार्ट कर सकते हैं और जो आप कह सकते हैं एकदम बॉटम फिशिंग करते हैं उन्हें लगता है मुझे लगता है 180-200 की बीच में निवेश करना चाहिए लेकिन वो मौका ही नहीं आया बंधन बैंक वहां से लगातार पॉस्टिव रिपोर्टिंग निकल के आ रही है मोधिलाल उस्वाल ने क्या कहा है तो इन तमाम चीजों में दोस्तों तमाम रिपोर्ट आपके सब शेयर करूंगा और बताने कोशिश करूंगा कि हमेशा मैं एक ही बात कहता हूं कि जब भी आप किसी स्टॉक में निवेश करें जब वह बहुत बुरी कदर गिर रहा हो तब उसमें निवेश करना सबसे पॉफेक्ट टाइमिंग होता है देखें जैसे टीजियस के मान कर लीजे टीजियस खरिदारी के लिए पहली बात हमेशा अच्छा स्टॉक है लेकिन जब वह इतनी तीस परसें पचीस परसें बाइस परसेंट की आपको गिरावर दिखाता है उपर से उस समय वो स्टॉक सबसे ज़ादा अच्छा लगता है इन्वेस्मेंट के लिए लॉंग टैंवेस्टियम के लिए और आप देखें तो वहां से स्टॉक एप्रॉक्सिमेटली मुझे लगता है 10-12 परसेंट की और रिटर्न आपको दे चुका है ठीक है तो ऐसे ही अनिस्टॉक के साथ होता है और वही बात मैं अगर आप से चड़कर करूँ तो मेरे इसाब से सही बैठती है बंदन मैंग के लिए दोस्तों लेकिन बंदन मैंग में अभी कुछ इशूस हैं उन तमाम कीजों में चर्चा कर दोस्तों आप यहां देखेंगे लगभग 1.95% की तीजी है और यही तीजी नहीं दोस्तों अगर हम बंदन मैंग में अगर मैं आपको लेके चलूँ सिर्फ एक महीने के टार्गेट फिर से एक महीने में आप देखें इसने निचलेस ते बनाद 210 वहां से आप देखेंगे तो स्टॉक आपको साड़े तेरा परसंट से जादा के रिटन दे चुका है ठीक है और यह रिटन दे चुका और इसके साथ साथ जो अब न्यूस निकल क्या रही है कि भाई जो यह बैंक है ना यह जो स्टॉक है यह बहुत जादा लुक्रिटिव पोजिशन में है क्यों आ 25 परसंट अपसाइड यह दोस्तों प्लूटिस वेल्ट ने इसमें अपना स्टेक बढ़ाया और सियले से ने इसमें वाई की रेटिंग के लिए वाई की जो पोजिशन ने उसे रेटिंग किया और पच्छेस परसंट की अपनी जो के लिए अपने इसमें बात कही है देखि बिसिकली बंदन बैंक की जो आप कह सकते हैं जो यूएस पी है जो स्वेंट है उसके अगर आपको उपर जाना है तो उस तरह का टैलेंट उस तरह का मैनेजमेंट डर्क नहीं लिखता है ठीक है इट वो इंकरेजिंग तो सी नियू सीनियर हायर्स फॉम टॉप प्राइवि विल पीडग की CLSA सेड बई CLSA का मानने जो MFI हैं उनके लोंस के उपर अगर जाना है तो हमें साफ सब दजर आता है कि लेकिन जिस तरह से अन्य प्राइविट बैंक से लगातार टैलेंट लिया जा रहा है हायरिंग की जाए रही है जैसे ही MFI लोंस नॉर्मल इंस्टूट लोंस अगर नॉर्मल होते हैं तो फिर एक री रेटिंग आपको इसके स्टॉप में देखने को मिलेगी ठीक है अब नेक्स चलते हैं कि भाई आगे क्या कहा जा रहा है तो देखिए देखे हैं बंदाज शेयर प्राइज हायर इन मोर्निक सेशन और दिसम्बर तू आफ्टर फ्लूट वेल्थ में अक्वाइजमें अक्वाइबल विद देखिए लुतेस्ट वेल्थ मारेजमें अलग पशेश्ट नाग स्क्राइब देखिए अधर फ्लूट वेल्थ में रूपम्ण यह खरीदा गया है टेकिंग अग्ग्रिगेट वेल्ग अडरुपीश च्वाइब देखिए अभरा ट्रूपीश टींगेडा क्या है शेयर है रूटर 25% of the current market price over the medium term the bank's strategy remain diversification to non MFI with the company to increase exposure to states beyond West Bengal with the MFI CLSA CLSA कह रही है कि बाई साब बाई की रिटन तो है और बाई की स्ट्राड़िजी नियर टम में होने वाली है वो आपके तरहें diversification है जो अपने MFI loans है उसके अन्यर loans में बढ़ाना और जो अपनी presence है वो सिर्फ असमर बंगाल के स्टेक्स में न रखते हुए अन्यर के लिजी स्टेक्स में वी जाना थू MFI loans ठीक है यानि एक well balance की बात कही जा रही है आगे आप आएंगे जो उपर कहा था मैंने the bank land of the management तो यह हमने पहली बात कर लिया है ठीक है और अगर हम अब नीचे चड़ेंगे आप देखिए however बंधन bank in an analyst meet on December 1 December 1 में एक analyst meeting जुसमें ने कहा था said that its asset quality may deteriorate further in the current as well as upcoming quarter of the financial year management ने साफ कहा है दोस्तों इतनी तमाम positivity अच्छे चीजों के बजाए company में के management ने साफ कहा है कि भाई जो हमारी quality है जो asset quality है वो आने वाले समय थोड़ी और खराब होगी और अगला जो quarter है अगला के लिजे अगला के लिजे अपकलन quarter तो financial year इस financial year का जो अन्य quarter है वहाँ पे भी आपको थोड़ी से आपके सकते problem asset quality पे देखने को मिलेंगी the lender told analyst that G.N.P.A. gross non-performing asset may rise to 7,800 करोड in December quarter and rupees 8,000 करोड in March quarter ये easy नहीं रहेगा G.N.P.A. दोस्तों 7,800 करोड तक जा सकता है December quarter में और उस 2,000 करोड बढ़के 8,000 करोड तक आपको देखेगा March quarter में कमपनी नहीं साब साब का है the bank's gross N.P.A. during the September quarter stood at 5,100 करोड in percentage term bandhan banks and gross N.P.A. remain flat at 1.2% compared to 7.3% देखे जो पिछला quarter गया उसमें September quarter में N.P.A. देखेंगे तो almost percentage अब साब फ्लाट रहा है इस बार 7.2% है जो पहले 7.3% था आप आगे पाहेंगे for the second half of the current financial year the bank expects provision to be the tune of rupees 2400 करोड जो provisions है वो 2400 करोड के आसपास रहेंगे however after adjusting for the central government credit guarantee fund for micro units ये जो CGMFU है दोस्तो these provisions may come down to rupees 1500 करोड ये जो central government की जो scheme में उसके करण आप कहा सकते हैं कि ये जो provisions है ये 1500 करोड तक भी नीचे आ सकते हैं आगे आप देखें brokerage Motilal Oswal has recommended neutral rating Motilal Oswal ने दोस्तो neutral rating DS में और lender with a price target or rupees 270 270 रुपय के price target के साथ के ही कही है और ये कहना है कि बंधन में की सिल्पेज है वो अभी भी उपर ही रहेंगे आने वाले दो quarter में और stress asset firm 78% SMF book तो देखिए मुझे लग रहा है न जो Motilal Oswal का जो rational में जाधा सही है आने वाले दो quarter बंधन मेंक के लिए बहुत टफ रहेंगे लेकिन देखिए हमेशा मैं कहता हूँ news low से आई तेजी या गिरावट कभी भी घबराना नहीं चाहिए ये जो आपको तेजी दिकी news low के कानल दिखिए और यदि बंधन मेंक वापस से पलट करके मुझे 200 तक दिखता है even 180 के आसजास भी आता है तो वो buying के लिए बहुत अच्छी opportunity होगी दोस्तों long term के लिए मैं कोई trading की बात नहीं कर रहा हूँ कुछ नहीं कर रहा हूँ दोस्तों ट्रेडिंग तो आप आज भी कर सकते है stop loss लगा करके but for investment purpose मुझे बंधन बैंक का जो best price है वो 180 के 200 के बीच लगता है और मुझे तक बाजार मेंकर कोई बड़ी किरावट आती है तो शायब बंधन मेंक आपको हाम मिल जी सकता है यह नहीं कहता मिलेगा नहीं मिलेगा दोस्तों ठीक है बंधन मेंक जो एकदम bottom fishing करते है उनकी बाद कहा रहा हूँ 182,200 182,200 के पास एक tremendous support है दोस्तों बंधन मेंका तो यह पूरी analysis दोस्तों इस बात को लिए करके कि क्या plus है क्या minus है सिर्व इस तेजी में आकर के हमें निविश करने के नहीं सोचनी चाहिए जो risk आज भी इसके सामने asset quality का company ने खुद कहा है दोस्तों अपने analyst meet में कि भाई आने वाला दो quarter हमारा जो जो कहा नहीं सकते हैं आप asset quality है वो deteriorate होगी दोस्तों तो यदि आपको ये छोटी से analysis पसंद आईए यो वीडियो को लाइक करके चनल सब्सक्राइब कीजिएगा यहां तक जुड़े रहें इस बात के आप बहुत बहुत दर्लिमा दोस्तों ये इस वीडियो बंत है चैहन दोस्तों